सो हेलो दोस्तों, welcome back to Total Study channel. जैसे कि हम लोग पढ़ रहे हैं प्रिज्मों का संयोजन कैसे किया जाता है, तो उसमें हमने बताया थे कि प्रिज्मों को दो तरह से संयोजित किया जा सकता है। पहला तरीका था वर्ण विक्षेपण रहित विचलन प्राप्त करने के लिए और दूसरा है विचलन रहित वर्ण विक्षेपण प्राप्त करने के लिए। तो वर्ण विक्षेपण रहित विचलन प्राप्त कैसे किया जाता है, किस कंडीशन को फॉलो करना पड़ता है, इसको हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। आप नहीं देखे होंगे तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं विचलन रहित वर्ण विक्षेपण के बारे में। तो दो प्रिज्मों को हम इस तरह से संयोजित करते हैं, इस तरह से कनाडा बाल्सन द्वारा कंबाइन करते हैं। अच्छा, कल मैं बताने वाला था दोस्तों कि कनाडा बाल्सन का ही क्यों यूज़ किया जाता है प्रिज्मों को संयोजित करने के लिए। तो चलो आज देख लेते हैं कनाडा बाल्सन का क्यों यूज़ किया जाता है। तो कनाडा बाल्सन एक ऐसा मटेरियल है दोस्तों जिसमें प्रिज्म को संयोजित किया जाता है और उसका रीजन है कि कनाडा बाल्सन एक ऐसा पदार्थ है जो प्रिज्म के आंतरिक जो भी प्रकाश जा रहा है उसके तीव्रता को कोई इफेक्ट नहीं करता, इसलिए हम उसका यूज़ यूजुअली प्रिज्म को संयोजित करने के लिए करते हैं। दोस्तों एक बार और सुनो दोस्तों कि क्यों कनाडा बाल्सन का यूज़ हम प्रिज्म को संयोजित करने के लिए करते हैं। कनाडा बाल्सन ही एक ऐसा मटेरियल है, एक ऐसा पदार्थ है जो प्रिज्म को चिपकाने के बाद, प्रिज्म को कंबाइन करने के बाद जो प्रिज्म से अंदर से होकर जो भी प्रकाश गुजरेगा उसके तीव्रता में कोई परिवर्तन या कोई हास, कोई लॉस नहीं होने देता, इसलिए हम कनाडा बाल्सन का यूज़ करते हैं। अब चलिए दोस्तों डिस्कस कर लेते हैं विचलन रहित वर्ण विक्षेपण क्या होता है। तो दो प्रिज्मों का ऐसे कॉम्बिनेशन जिसमें हमको आउटपुट में केवल वर्ण विक्षेपण देखने को मिलता है, विचलन नहीं देखने को मिलता है। अब कैसे यहाँ पर बता दिए कि विचलन नहीं है, तो देखो दोस्तों हम दोनों को आपतित किरण को आगे की ओर बढ़ाएं और अपवर्तित किरण, सॉरी निर्गत किरण को आगे की ओर बढ़ाएं, ये कहीं पर कट रहा है क्या? नहीं कट रहा है, अतः ये दोनों क्या है, पैरेलल है, और पैरेलल है इसका मतलब विचलन नहीं है। जहां भी आपतित किरण एवं निर्गत किरण के बीच कोण बनता है वहां हम बोलते हैं कि इसमें कुछ न कुछ विचलन हुआ है, किंतु इस कंडीशन में ऐसा नहीं हो रहा है, अतः इसमें विचलन क्या है, जीरो है, शून्य है। इसमें केवल वर्ण वर्णों का विक्षेपण हो रहा है, श्वेत प्रकाश के वर्णों का। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं इसके लिए क्या-क्या कंडीशन को फॉलो करना पड़ता है, क्या-क्या शर्तें हैं जिससे हम इस स्थिति में प्रिज्म को रख सकते हैं, इस स्थिति को हम प्राप्त कर सकते हैं जिसमें केवल और केवल वर्ण विक्षेपण हो, विचलन ना हो। तो पहली शर्त ये है दोस्तों कि जो भी प्रिज्म यूज़ कर रहे हैं, जिसमें हम क्राउन कांच के बना प्रिज्म और फ्लिंट कांच के बना दोनों प्रिज्म यूज़ कर रहे हैं, और दोनों प्रिज्मों के लिए जो माध्य रंग का विचलन है वो क्या होना चाहिए दोस्तों, बराबर होना चाहिए। बराबर तो होना चाहिए किंतु एक दूसरे के विपरीत होना चाहिए। एक बार और शर्त सुन लो दोस्तों कि जो क्राउन कांच और फ्लिंट कांच के बने प्रिज्म है, दोनों के लिए माध्य किरण, माध्य किरण यहाँ पित्त किरण मतलब येलो किरण को लिए हैं, येलो ले को, रे को लिए हैं, तो ये दोनों के लिए माध्य किरण का विचलन क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, किंतु विपरीत होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन करके देखते हैं कि ये दोनों बराबर है कि नहीं है, और बराबर है और विपरीत भी है कि नहीं है। विपरीत किस हाल में, किस कंडीशन में बोलते हैं दोस्तों, जैसे कि प्रीवियस वीडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं, यदि दोनों बराबर हो और माइनस में आए तो इससे हमको पता चल जाता है कि दोनों क्या है, एक दूसरे के विपरीत रखे हुए हैं। जिसमें हम निकाले थे प्रिज्म का कोण एक दूसरे के लिए विपरीत है, और आज हम निकालेंगे दोनों प्रिज्मों के लिए माध्य किरण का विचलन एक दूसरे के लिए विपरीत है कि नहीं है और बराबर है कि नहीं है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मान लेते हैं प्रीवियस वीडियो की तरह ही, प्रीवियस जो पढ़े थे वर्ण विक्षेपण रहित विचलन, उसी तरह ही हम आज भी मान लेते हैं कि जो प्रथम प्रिज्म है या क्राउन कांच के बने प्रिज्म के लिए लाल एवं बैंगनी रंग का अपवर्तनांक क्रमशः म्यू वी एवं म्यू आर है दोस्तों, म्यू वी व म्यू आर है। एवं प्रथम प्रिज्म के लिए या क्राउन कांच के बने प्रिज्म के लिए प्रिज्म का कोण या अपवर्तक कोण ए है, तथा फ्लिंट कांच के लिए लाल रंग एवं बैंगनी रंग का अपवर्तनांक क्रमशः mu dash V and mu dash R है तथा प्रिज्म का कोण ए डैश है। चूंकि हम दोस्तों माध्य किरण के लिए विचलन निकालने जा रहे हैं तो हमको जरूरत पड़ेगा माध्य किरण का अपवर्तनांक क्या है दोनों प्रिज्म के लिए। तो चलो लिख लेते हैं, क्राउन कांच से बने प्रिज्म के लिए माध्य किरण हम लोग मान लेते हैं पीला रंग, तो पीले रंग का अपवर्तनांक क्या है, म्यू वाई है, एवं फ्लिंट कांच के बने प्रिज्म के लिए पीले रंग का अपवर्तनांक म्यू डैश वाई है। के लिए माध्य रंग का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक क्या है, म्यू डैश वाई है। सो क्राउन कांच के बने प्रिज्म द्वारा माध्य किरण का विचलन निकाल लेते हैं। क्राउन कांच विचलन का फार्मूला अपन पढ़ चुके हैं दोस्तों ऑलरेडी, क्या होता है एक बार लिख देता हूँ, delta is equal to mu minus one into A, जहाँ डेल्टा क्या है विचलन है, म्यू अपवर्तनांक है प्रकाश का एवं ए प्रिज्म का कोण है। तो क्राउन कांच के लिए माध्य रंग का विचलन क्या हो जाएगा, delta Y is equal to mu Y minus one into A हो जाएगा दोस्तों। सिमिलरली फ्लिंट कांच के लिए अगर निकालें तो उसके लिए हो जाएगा delta y delta dash y is equal to mu dash y minus one into A dash, क्योंकि इसके लिए हम प्रिज्म का कोण क्या लिए हैं, ए डैश लिए दोस्तों। एवं परिणामी विचलन हमारा क्या आ रहा है, अभी मान के चलते परिणामी विचलन, और ये सही है कि नहीं फिर प्रूफ करेंगे। परिणामी विचलन जीरो है क्योंकि एक दूसरे को कहीं पर ये काट नहीं रहे हैं, दोनों पैरेलल है तो नहीं काट रहे हैं और पैरेलल है, अतः परिणामी विचलन क्या हो रहा है हमारा, जीरो हो रहा है, कोई विचलित नहीं हो रहा है। जो इनपुट में प्रकाश दे रहे हैं, आपतित कर रहे हैं श्वेत प्रकाश, उसमें कोई विचलन नहीं हो रहा है, अतः परिणामी विचलन हमारा क्या है, जीरो है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं चूंकि परिणामी विचलन विचलन शून्य है, अतः delta y plus delta dash y is equal to शून्य हम लिख सकते हैं। सो मान रख देते हैं दोस्तों। अब डेल्टा वाई का मान निकाले हैं mu y minus one into A plus mu dash y minus one into A dash is equal to zero. इसको हम पक्षांतर कर देते हैं तो mu y minus one into A is equal to minus mu dash y minus one into A dash. अब फिर इसको पक्षांतर कर देते हैं दोस्तों, इसको उस साइड ले जाते हैं एंड ए डैश को इधर ला लेते हैं ताकि हमको कंप्रोमाइज़ करने में कोई डिफिकल्टी ना हो। सो ए यहाँ छोड़ देते हैं और ए डैश को ला लेते हैं नीचे ए डैश, और ऑलरेडी वहाँ है mu dash y minus one, हम इधर ले जाते हैं म्यू वाई माइनस वन को। तो यहाँ हम देख सकते हैं दोस्तों कि दोनों का विचलन क्या है, सेम है किंतु एक दूसरे के विपरीत है। कैसे पता चला कि ये दोनों प्रिज्मों का विचलन माध्य रंग के लिए एक दूसरे के विपरीत है? वो यहाँ माइनस साइन यहाँ डिनोट कर रहा है कि दोनों किरणों, दोनों प्रिज्मों के लिए माध्य किरण का विचलन बराबर तो है किंतु एक दूसरे के लिए विपरीत है। अतः इस शर्त को ये क्या करता है दोस्तों, फॉलो करता है। तो यही विचलन रहित वर्ण विक्षेपण के लिए क्या है दोस्तों, आवश्यक शर्तें हैं। अब देख लेते हैं कि जो आउटपुट में केवल विचलन हो रहा है वो तो वो परिणामी विचलन कितना हो रहा है, उसका रिजल्टेंट जो विचलन हो रहा है, डेविएशन हो रहा है, वो कितने का हो रहा है। यदि दोनों प्रिज्म के लिए वर्ण विक्षेपण क्षमता जो है अलग-अलग आ जाती है दोस्तों, तो हमारा विचलन होगा ही होगा, वहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा। तो उसी को निकाल के अपन देख लेते हैं कि दोनों के लिए वर्ण विक्षेपण क्षमता अलग-अलग आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जिससे हमें परिणामी वर्ण विक्षेपण निकाल देंगे, आसानी होगा निकालने में। सो क्राउन कांच के बने प्रिज्म द्वारा कोणीय वर्ण विक्षेपण निकाल लेते हैं। क्राउन कांच के बने प्रिज्म। तो कोणीय वर्ण विक्षेपण निकालने का भी फार्मूला पढ़ चुके हैं दोस्तों, एक बार और देख लेते हैं क्या पढ़े थे। हम लोग पढ़े थे थीटा से इसको रिप्रेजेंट करते हैं कोणीय वर्ण विक्षेपण को, और theta is equal to mu V minus mu R into A, ये निकाले थे दोस्तों। तो क्राउन कांच के लिए यदि देखें लाल रंग एवं बैंगनी रंग के लिए ही निकालेंगे कोणीय वर्ण विक्षेपण, तो क्या हो जाएगा, theta is equal to mu V ही लिए हैं बैंगनी रंग का अपवर्तनांक और लाल रंग के लिए अपवर्तनांक म्यू आर लिए हैं और प्रिज्म का कोण क्राउन कांच के लिए ए ही लिए हैं। फ्लिंट कांच की यदि बात करें दोस्तों तो फ्लिंट कांच के बने प्रिज्म द्वारा लाल एवं बैंगनी रंग का कोणीय वर्ण विक्षेपण क्या हो जाएगा, थीटा डैश ले लेते हैं इसको, क्योंकि हम इसको डैश से ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अपवर्तनांक लिए, लिए थे बैंगनी रंग के लिए म्यू डैश वी एंड लाल रंग के लिए R dash V, mu dash R and prism का कोण ए डैश लिए थे दोस्तों। अब निकाल लेते हैं परिणामी कोणीय वर्ण विक्षेपण। परिणामी कोणीय वर्ण विक्षेपण कितना हो रहा है, विक्षेपण। सो परिणामी कोणीय वर्ण विक्षेपण is equal to we can write theta plus theta dash लिख सकते हैं दोस्तों। ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देते, सॉरी दोनों को एडिक्शन कर देते हैं, तो वैल्यू पुट करते हैं mu V minus mu R into A plus mu dash V minus mu dash R into A dash. इतना समझ आया दोस्तों। अब इसमें भी प्रीवियस वीडियो की तरह ही ए डैश की वैल्यू फर्स्ट जो इक्वेशन निकाले थे वहाँ से ला करके ए डैश की वैल्यू यहाँ पर रखना है दोस्तों। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या निकाले थे एक बार दिखा देता हूँ आप लोग को। ये निकाले थे दोस्तों फर्स्ट इक्वेशन, यहाँ से हम ए डैश की वैल्यू निकालेंगे और उस इक्वेशन में रख देंगे तो अपना जो है व्यंजक सॉल्व हो जाएगा, व्यंजक निकल जाएगा दोस्तों। तो चलिए निकालते हैं ए डैश की वैल्यू यहाँ से। सो प्रीवियस वीडियो में मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि ए डैश की वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो वहीं से इसको भी निकालें दोस्तों। आप लोग को यदि पता नहीं है तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ से निकालें ए डैश की वैल्यू, तो आया है minus mu Y minus one into A upon mu dash Y minus one. तो चलिए दोस्तों रख देते हैं इस ए डैश की वैल्यू को इस वाले इक्वेशन में। यहाँ पर यहाँ पर अगर रखते हैं तो हमारा इक्वेशन सॉल्व हो जाता है। तो ये कर दिए दोस्तों वैल्यू पुट ए की, तो हमारा इक्वेशन माइनस में आ जाएगा, क्योंकि माइनस यहाँ पर प्लस के साथ मल्टीप्लाई होगा तो प्लस और माइनस का मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, माइनस होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस। अब यहाँ से बाहर निकाल देते हैं, कॉमन तो यहाँ है नहीं ये चीज़, लेकिन कॉमन निकाल देते हैं और कॉमन इस पद में नहीं है वो चीज़, इस वजह से यहाँ फिर क्या करते हैं, भाग करते हैं, जो कि मैं कल बता चुका हूँ ये क्यों करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलो इसको अपन निकाल देते हैं बाहर और वहाँ कर देते हैं उसका डिवीज़न। तो हमारा ओवरऑल इक्वेशन क्या हो जाएगा, Mu V minus mu R into A को यदि बाहर कर देते हैं तो अंदर में हमारा बचेगा one minus mu V mu dash V minus mu dash R bracket के अंदर and mu Y minus one into A upon mu dash Y minus one. और यहाँ पर वो पद है नहीं था इस पद में वो चीज़, तो यहाँ से अपन क्या कर देते हैं उसको डिवाइड कर देते हैं दोस्तों। तो जो चीज़ बाहर निकालते हैं उसी से यहाँ डिवाइड कर देते हैं। तो mu V minus mu R into A, ये हो गया अपना ये वाला स्टेप कंप्लीट। यहाँ पर ए ए कॉमन है, इसको काट देते हैं दोस्तों, कट गया। अब हम डैश वाले पद को अलग कर देते हैं एंड विदाउट डैश वाले पद को अलग कर देते हैं। So mu V minus mu R into A bracket में हो जाएगा one minus mu dash V minus mu dash R upon mu dash Y minus one into mu Y minus one upon mu V minus mu R. यहाँ पर ये डैश वाला पद हो गया, ये विदाउट डैश वाला पद हो गया दोस्तों, दोनों को अलग अलग कर देते हैं। तो इसको हम ध्यान से देखते हैं तो कुछ अपन फार्मूला पढ़े हैं जो इससे रिलेट करता है दोस्तों। वो फार्मूला है वर्ण विक्षेपण क्षमता की। वर्ण विक्षेपण की क्षमता की यदि फार्मूला आपको पता नहीं है तो एक बार लिख के बता देता हूँ। उसमें अपन पढ़े थे ओमेगा, वर्ण विक्षेपण क्षमता को ओमेगा से रिप्रेजेंट करते थे और omega is equal to mu V minus mu R upon mu Y minus one पढ़े थे दोस्तों। तो यहाँ पर रख देते हैं इसकी वैल्यू, यहाँ पर फार्मूला के अकॉर्डिंग यहाँ पर ओमेगा डैश रख सकते हैं क्योंकि इसमें ओमेगा नहीं है तो यहाँ पर डैश, यहाँ पर डैश नहीं है तो यहाँ पर डैश नहीं लगाए हैं, चूँकि इस फार्मूला में डैश लगा है तो हम ओमेगा डैश रख सकते हैं। तो चलिए रख देते हैं। तो mu V minus mu R into A one minus omega dash into, अब यहाँ पर देखो दोस्तों इसमें कुछ थोड़ा सा मैनिपुलेशन करते हैं तो ये उसी फार्मूला में आ जाता है। क्या करेंगे मैनिपुलेट, यहाँ पर इसको ऊपर ले जाएंगे, उसको नीचे लाएंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा वो फार्मूला में वो चीज़ आ जाएगी। तो ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर लाने का मैं ट्रिक बता चुका हूँ, वो क्या आ जाता है बटे में आ जाता है, ये प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ हो जाएगा upon mu Y minus one, ये हो जाएगा। यहाँ तक किसी कोई दिक्कत I think नहीं है। ये आ गया अपना फॉर्मूला में, यहाँ रख सकते हैं ओमेगा, तो ओवरऑल अपना इक्वेशन हो जाएगा mu V minus mu R into A is equal to one minus omega dash one upon omega रख सकते हैं दोस्तों, इजी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा final equation mu V minus mu R into A और ये हो जाएगा one minus omega dash upon omega. देखो दोस्तों दोनों में डिफरेंट इतना ही है, उसमें डैश वाला नीचे था और ओनली ओमेगा ऊपर था, इसमें बस दोनों का उल्टा है।
तो इसमें हम देखें दोस्तों जो क्राउन कांच के प्रिज्म द्वारा कोणीय वर्ण विक्षेपण क्षमता क्या निकाले, omega is equal to mu V minus mu R upon mu Y minus one and flint कांच के बने प्रिज्म द्वारा mu dash V minus mu dash R upon mu Y minus one, जो कि हम देख रहे हैं दोनों क्या है दोस्तों, डिफरेंट है और ये कभी एक हो नहीं सकता और बराबर कभी हो नहीं सकता। ये कभी बराबर हो गया तो वर्ण विक्षेपण शून्य हो जाएगा। चूँकि ये बराबर नहीं है अतः वर्ण विक्षेपण कभी शून्य इस केस में हो नहीं सकता। अतः यहाँ अपन प्रूव कर चुके दोस्तों कि वहाँ कुछ ना कुछ वर्ण विक्षेपण है किंतु विचलन क्या है, शून्य है।